नमस्कार बच्चों, विषय सामाजिक विज्ञान, कक्षा एट का चैप्टर चार, व्यापारी शासक कैसे बने। तो बच्चों, हम आज पढ़ेंगे व्यापारी शासक कैसे बने। मध्यांतर में विद्यार्थी पुस्तकालय में अध्ययन कर रहे थे। जय और मिताली दो बिल्ली और बंदर की कहानी को पढ़कर एक दूसरे का मजाक कर रहे थे। पास में बैठे हुए उनके वर्ग शिक्षक ने बताया कि बाल मित्रों, यह भी एक नीति है, दो की लड़ाई में लाभ तीसरे को ही होता है। अंग्रेजों ने भी इसी नीति से भारत में अपने राज्य का विस्तार किया था। श्रीमान जी, यह किस तरह हुआ? जय ने प्रश्न किया। वर्ग शिक्षक ने कहा कि चलो वर्ग में मैं आज आपको भारत में आकर अंग्रेजों ने किस तरह से भारतीय राजाओं पर अपनी सत्ता स्थापित की उसकी बात करता हूँ। यानी कि मध्यांतर में विद्यार्थी पुस्तकालय पुस्तकालय में क्या कर रहे थे? अध्ययन कर रहे थे। जय और मिताली दोनों बिल्ली और बंदर की कहानी पढ़कर एक दूसरे का मजाक उड़ा रहे थे। पास में बैठे हुए उनके वर्ग शिक्षक ने बताया कि बाल मित्रों, यह भी एक नीति कहा जाती है जो ये दोनों की लड़ाई में लाभ तीसरे को ही होता है। अंग्रेजों ने भी इसी नीति का ही लाभ उठाया था, भारत में अपने राज्य का विस्तार किया था। श्रीमान जी, यह कि यह किस तरह हुआ? जय ने प्रश्न किया। वर्ग शिक्षक ने कहा कि चलो वर्ग में मैं आज आपको भारत में आकर अंग्रेजों ने किस तरह से भारतीय राजाओं पर अपनी सत्ता स्थापित की, इससे बात करता हूँ। अठारहवीं शताब्दी के अंत में राजनीतिक स्थिति पर अंग्रेज पर नई रा, राजशक्ति के रूप में उभरने लगे थे। क्या आप जानते हैं कि अंग्रेज भारत में मात्र व्यापार करने के लिए आए थे? शुरुआत में अंग्रेजों को भारतीय प्रदेशों में व्यापार करने की अनुमति प्राप्त करनी थी, तो फिर वे पूरे भारत में वे शासक कैसे बन गए? ऐसी तो उनकी बातें अंग्रेजी शासक के साथ जुड़ी हुई है। मूल उद्देश्य तो वे अपना व्यापार बढ़ाना चाहते थे, इसलिए सरलता के लिए राजकीय शक्ति प्रभाव बढ़ाने के लिए उन्होंने यह राजनीति अपनाई थी। यानी कि बच्चों, हम यहाँ पे अठारहवीं सदी अठारहवीं शताब्दी के अंत में यानी कि आखिर में राजनीतिक स्थिति पर अंग्रेज अंग्रेज एक नई राजशक्ति के रूप में उभरने लगे थे। क्या आप जानते हैं कि अंग्रेज भारत में व्याप मात्र क्या करने के लिए आए थे? व्यापार व्यापार करने के लिए आए थे। शुरुआत में अंग्रेजों को भारतीय प्रदेश में व्यापार करने की अनुमति प्राप्त करनी थी। यानी कि शुरुआत में शुरू शुरू में क्या होती है? अनुमति प्राप्त करनी होती है, तो फिर वे पूरे भारत में वे शासक कैसे बन गए? ऐसी तो उनके बातें अंग्रेजी शासक के साथ जुड़ी हुई है। मूल उद्देश्य तो वे अपना व्यापार बढ़ाना चाहते थे, इसीलिए सरलता के लिए राजकीय शक्ति प्रभाव बढ़ाने के लिए उन्होंने यह राजनीति अपनाई थी। तो चार पॉइंट एक की तस्वीर में अंग्रेजी शासन आप यहाँ पे देख सकते हो, नक्शे में देख सकते हो। वेलेस्ली की विस्तार योजना कैसी थी यह हम देखेंगे। वेलेस्ली गवर्नर जनरल बनकर कब भारत में आया, तब उस समय इंग्लैंड और फ्रांस के बीच तीव्र स्पर्धा चल रही थी। भारत में फ्रेंच ताकतवर न बने, इसलिए भारत की देशी राज्यों में अंग्रेजी सत्ता का विस्तार करने के लिए वेलेस्ली ने एक योजना बनाई, जिसे सहायक योजना कहा जाता है। इस योजना की स्वीकार करने वाले देशी राज्यों को अपने राज्य में अंग्रेजी सेना रखनी पड़ती थी, परंतु सेना का खर्च उस देशी राज्य का उठाना पड़ता था। इसके साथ ही उस राज्य में एक अंग्रेजी प्रतिनिधि रहता था। इस तरह अंग्रेजी सेना और उनके प्रतिनिधि सुरक्षित रहते। देशी राज्यों को अंग्रेजी सेना मिलती थी, परंतु उनका उपयोग वे कर नहीं सकते थे। वेलेस्ली की सहायक की योजना के शिकार भारत के उनके देशी राज्य बन गए, जिसमें निजाम, मैसूर, अयोध्या, गायकवाड़, मराठा आदि राज्यों का समावेश होता है। देशी राज्यों के लिए यह सहायक की योजना मीठे जहर की तरह थी। शुरुआत में राजाओं को सुरक्षा और मदद दिखलाई पड़ती थी, परंतु धीरे धीरे वास्तव में तो वो गुलामी का अनुभव करती ही थी। यानी कि वेलेस्ली गवर्नर जनरल बनकर जब भारत में आया, तब उस समय इंग्लैंड और फ्रांस के बीच तीव्र स्पर्धा चल रही थी। भारत में फ्रेंच ताकतवर न बने, इसलिए भारत के देशी राज्यों में अंग्रेजी सत्ता का विस्तार करने के लिए वेलेस्ली ने एक योजना बनाई, जिसे क्या कहा जाता है? सहायक सहायक योजना कहा जाता है। इस योजना को स्वीकार करने के लिए स्वीकार करने वाले देशी राज्यों को अपने राज्य में अंग्रेजी सेना रखनी पड़ती थी, परंतु सेना का खर्च उस देशी राज्य को ही उठाना पड़ता था। उसके साथ ही उस राज्य में एक अंग्रेज प्रतिनिधि रहता था। इसी तरह अंग्रेजी सेना और उसके प्रतिनिधि सुरक्षित रहने लगे। देशी राज्यों को अंग्रेजी सेना मिलती थी, परंतु उनका उपयोग वे कर नहीं सकते थे। वेलेस्ली वेलेस्ली की सहायक योजना के शिकार भारत के उनके देशी राज्य बन गए, जिसमें कौन कौन से राज्य थे? निजाम, मैसूर, अयोध्या, गायकवाड़, मराठा आदि राज्यों का समावेश हुआ था। देशी राज्यों के लिए यह सहायक योजना मीठे जहर की तरह थी। शुरुआत में राजाओं को सुरक्षा और मदद दिखलाई पड़ती थी, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता जाता है उसे धीरे धीरे वास्तव में तो वो गुलामी का अनुभव करती गई थी। वेलेस्ली की इस विस्तार योजना सहायक योजना के योजना के प्रथम शिकार हैदराबाद का निजाम बना था। बाद में मैसूर और अयोध्या के राज्य शिकार हुए। तांजोर और कर्नाटक का यही हाल हुआ। मराठा सरदारों में आपस में झगड़ा करवा कर उन्हें भी अपनी योजना का शिकार बनाया। यानी कि वेलेस्ली की इस विस्तार योजना, ये जो योजना थी, उस योजना के प्रथम शिकार कौन बने थे? हैदराबाद का निजाम। बाद में मैसूर और अयोध्या अयोध्या के राज्य शिकार हुए। तंजौर और कर्नाटक का यही हाल हुआ था। मराठा सरदारी में आपस में झगड़ा करवाकर उन्हें भी अपनी योजना का शिकार बना लिया था। मराठों के साथ लड़ाई करके निजाम को काफी नुकसान उठाना पड़ा था, इसीलिए निजाम ने सर्वप्रथम इस योजना को स्वीकार किया था। टीपू सुल्तान का राज्य तो पहले ही अंग्रेजों की हुकूमत में आ गया था। नाना फडणवीस के अवसान ने मराठा संघर्ष के बीच झगड़ा हुआ। एक के बाद एक मराठा राज्य अंग्रेजों के फूट डालो और राज करो, यानी कि डिवाइड एंड रूल की नीति के शिकार हो गए। अयोध्या, गोरखपुर, कर्नाटक, फर्रुखाबाद आदि राज्य एक या दूसरे बहानों से हड़प लिया। इस तरह से सात वर्ष के समय में वेलस्ली ने कंपनी का विस्तार किया और अपनी इस योजना के द्वारा कंपनी का सत्ता को सर्वोपरि बना लिया। यानी कि मराठों के साथ लड़ाई करके निजाम को बहुत नुकसान हुआ था, इसलिए निजाम ने सर्वप्रथम इस योजना को स्वीकार किया था। टीपू सुल्तान का राज्य तो पहले ही अंग्रेजी हुकूमत में आ चुका था। नाना फडणवीस ने नाना फडणवीस के अवसान के बाद मराठा संघ में बीच में झगड़ा होने लगा। एक के बाद एक मराठा राज्य अंग्रेजों की ये फूट डालो और राज करो यानी कि डिवाइड एंड रूल की नीति के शिकार हो गए थे, जिसमें अयोध्या, गोरखपुर, कर्नाटक, फर्रुखाबाद आदि राज्य एक या दूसरे बहानों से हड़प लिए, यानी कि जब्त कर लिए। इस तरह से सात वर्ष के समय में वेलस्ली ने कंपनी का विस्तार धीरे धीरे बढ़ता बढ़ाता ही गया और अपनी इस योजना के द्वारा कंपनी का कंपनी सत्ता को सर्वोपरि बना दिया। तो बच्चों, हम यहाँ पे देख सकते हैं चार पॉइंट दो वेलस्ली की लड़ाई का दृश्य और चार पॉइंट तीन में वेलस्ली की तस्वीर आप देख सकते हो। तो भारत वेलस्ली की सहायक योजना स्वीकार करने वाले राज्य तो कौन कौन राज्य थे? वेलस्ली की सहायक योजना स्वीकार करने वाले राज्य तो कौन कौन से थे? ग्वालियर, अवध, इंदौर, नागपुर, पुणे, हैदराबाद, भूटान और बांग्लादेश। तो अंग्रेज पूरे भारत में फैल गए। वेलस्ली की विस्तार योजना के शिकार मैसूर निजाम मराठा सरदार बने। बाद में अंग्रेज उत्तर भारत में आगे बढ़े। नेपाल ने भय के कारण उनके साथ मित्रता की। उसके बाद अंग्रेजों ने सीमा पर युद्ध किया।
सिख यानी कि महाराष्ट्र रणजीत सिंह के साथ मित्रता की और अफगान विद्रोह यानी कि वेलस्ली को विस्तार योजना के शिकार कौन कौन थे? मैसूर, निजाम और मराठा सरदार बने थे। बाद में अंग्रेज उत्तर भारत में आगे बढ़े। नेपाल ने भय ने भय के कारण उनके साथ मित्रता बांध ली। बाद में अंग्रेजों ने सीमा पर युद्ध किया, जिसमें सिख यानी कि महाराजा रणजीत सिंह के साथ मित्रता बांध ली और अफगान के विद्रोह में जीत प्राप्त की तो सिंध में भी सत्ता प्राप्त स्थापित की। सिखों की बढ़ती हुई ताकत देखकर अंग्रेजों ने सिख साम्राज्य हड़पने की कोशिश की, परंतु जब तक पंजाब में रणजीत सिंह का राज्य था तब तक उन्हें सफलता प्राप्त करने का अवसर नहीं मिला, इसलिए महाराजा रणजीत सिंह के साथ मिल गए। यानी कि रणजीत सिंह के साथ मित्रता बांधी और अफगान विद्रोह में जीत प्राप्त की, सिंध में भी सत्ता प्राप्त की थी। सिखों की बढ़ती हुई ताकत देखकर अंग्रेजों ने सिख साम्राज्य को हड़पने की कोशिश की, परंतु जब तक पंजाब में रणजीत सिंह का राज्य था तब तक उन्हें सफलता प्राप्त नहीं हुई, इसीलिए महाराजा रणजीत सिंह के साथ मित्रता बांध ली। चार पॉइंट चार सहायक योजना स्वीकार करने वाले राज्य आपने देखे। तो रणजीत सिंह की उस समय में शक्तिशाली शासक थे। उन्होंने राज्य की सुरक्षा के लिए यूरोपीय अफसरों की सहायता से मजबूत सेना का निर्माण किया। आसपास के अधिकतर प्रदेशों पर उन्होंने विजय प्राप्त की थी। उनके अवसान के बाद पंजाब के अराजकता फैल गई। रणजीत सिंह जीवित रहे तब तक पंजाब के प्रशासन में अंग्रेज को हस्तक्षेप करने का साहस नहीं कर सके। अब उन्हें अवसर प्राप्त हो गया। हार्डिंज गवर्न गवर्नर जनरल के रूप में भारत में आते ही उसने सिख साम्राज्य के भेदभाव की नीति से अंग्रेजी शासक के नीचे ला दिया। यानी कि रणजीत सिंह उस समय में कैसे शासक थे? शक्तिशाली। उन्होंने राज्य की सुरक्षा के लिए यूरोपीय अफसरों की सहायता यानी कि मजबूत ली सहायता ली और सहायता से मजबूत सेना का निर्माण भी प्राप्त किया। आसपास के अधिकतर प्रदेशों पर उन्होंने विजय प्राप्त कर लिया था। उसके अवसान के बाद पंजाब में क्या फैल गया था? अराजकता फैल गई। रणजीत सिंह जीवित रहे तब तक पंजाब के प्रशासन में अंग्रेज लोग को अंग्रेज लोग हस्तक्षेप करने का साहस नहीं कर सके। अब उन्हें अवसर प्राप्त हो गया। हार्डिंज गवर्नर जनरल के रूप में भारत में आते ही उसके सिख साम्राज्य को भेदभाव की नीति से अंग्रेजी शासक के नीचे ला दिया। तो बच्चों हम आगे देख सकते हैं चार पॉइंट पाँच में डोहोजी। तो डोहोजी यानी कि हड़प नीति। वेल, वेल, वेलस्ली की विस्तार योजना हिंदी राज्यों को पराधीन बनाने की योजना थी। वेलस्ली की योजना को स्वीकार करने वाले राज्य अंग्रेजों के मित्र माने जाते थे। इस राज्यों को बाह्य या आंतरिक भय होने के कारण लापरवाह होते गए, जिससे उनकी व्यवस्था में कमी आने लगी। राजाओं के इस तरह के व्यवहार के कारण राजव्यवस्था में अर्थव्यवस्था फैल गई। अंग्रेज नीति का यह परिणाम था। यह एक प्रकार का क्या था? षड्यंत्र। इसमें भारतीय शासन फंसते गए। राज्यों में फैली हुई अव्यवस्था को दूर करने के लिए बहाने राज्यों के आंतरिक कार्यों में हस्त हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया। शुरुआत में कंपनी सरकार कितने ही प्रदेशों में फैली हुई अव्यवस्था के बहाने उनको हड़प लिया। बाद में ब्रह्म देश यानी कि वर्तमान समय का म्यांमार कहा जाता है और पंजाब प्राप्त को भी हड़प लिया। जो आश्रित राज्य जिसे क्या क्या कहा जाता है, निसंतान थे, उनकी मृत्यु के बाद उनके राज्यों को हड़प कर लेते थे। इस तरह सतारा, झांसी, नागपुर आदि राज्य हड़प हड़प करके नीति के शिकार हुए थे। यानी कि वेलस्ली की हड़प नीति कैसे हुई थी? विस्तार योजना हिंदी राज्यों को पराधीन बनाने की योजना यह थी। वेलस्ली की योजना को स्वीकार करने वाले राज्य अंग्रेजों के मित्र माने जाते थे। जो भी ये योजना मानते थे उसे उसे मित्र कहा जाता था। इन राज्यों को बाह्य या आंतरिक भय न होने के कारण लापरवाह दिन प्रतिदिन होते गए, जिससे उनकी व्यवस्था में कमी आने लगी। राजाओं के इस तरह के व्यवहार के कारण राज व्यवस्था में अव्यवस्था फैल गई थी। अंग्रेज नीति का यह परिणाम था। यह एक प्रकार का क्या था? षड्यंत्र। इसमें भारतीय शासक फंसते गए। राज्यों में फैली हुई अव्यवस्था को दूर करने के लिए बहाने राज्य के आंतरिक कार्यों में हस्तक्षेप करना शुरू कर दिया था। शुरुआत में कंपनी सरकार कितने ही प्रदेशों में फैली हुई अव्यवस्था के बहाने उनकी हड़प लिया। बाद में ब्रह्म प्रदेश यानी कि ब्रह्म देश यानी कि वर्तमान यानी कि हाल ही समय का म्यांमार कहा जाता है और पंजाब प्राप्त होने की हड़प क्रिया जो आश्रित राजा यानी कि निसंतान थे, उनके मृत्यु के बाद उनके राज्य को हड़प कर लेते थे। इस तरह उदाहरण किसे कहते हैं राज्य? तो सतारा, झांसी, नागपुर आदि राज्य हड़प नीति के शिकार हुए थे। तो बच्चों हम यहाँ देख सकते हैं चार पॉइंट सिक्स की भारत में प्रथम रेलवे। भारत में अधिकतर उत्पादन करने वाले प्रदेश जैसे कि चाय काफ़ी का प्रदेश, कपास का प्रदेश हस्तगत करके गोरे व्यापारियों की करोड़ों रुपए की आय करवाने वाला आशय।
डलहौजी का था। ब्रिटिश साम्राज्य को मजबूत बनाने और शासन की सुविधा के लिए डलहौजी ने भारत में कई सुधारे किए थे। इसके समय भारत में मुंबई में थाना तक सर्वप्रथम रेलवे लाइन शुरू हुई थी। इसी सन अठारह सौ तिरपन में आधुनिक डाक पद्धति भी उनके समय में ही शुरू हुई थी। इस समय में भारत और इंग्लैंड के बीच टेलीग्राम व्यवहार शुरू हुआ था। डलहौजी ने बाल विवाह प्रतिबंधक कानून तथा विधवा पुनः विवाह कानून पारित किया था। उसके समय में भारत में अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार शुरू हुआ था। इसी सन अठारह सौ सत्तावन में भारत में प्रथम तीन यूनिवर्सिटी मुंबई, चेन्नई और कोलकाता में शुरू हुई थी। इस तरह यह सुधार मूलतः अंग्रेज शासन के विस्तार और व्यवस्था की सरलता के लिए था, जिसका भारतीय यानी कि बच्चों भारत में अधिकतर उत्पादन करवाने वाले देश कौन कौन से थे? जैसे कि चाय कॉफी का प्रदेश, कपास का प्रदेश, हस्तगत यानी कि अपने हस्तक नीचे करने के लिए गोरे व्यापारी को करोड़ों रुपए की आय यानी कि इनकम होती थी, उसका आशय डलहौजी का था। ब्रिटिश साम्राज्य के मजबूत बनाने के लिए और शासन की सुविधा के लिए डलहौजी ने भारत में कई सुधारे भी किए थे। उसके समय में भारत में मुंबई और थाने के बीच सर्वप्रथम रेलवे लाइन शुरू किया था। इसी सन अठारह सौ तिरपन में आधुनिक डाक पद्धति भी उसके ही समय में शुरू किए गए थे। इस समय में भारत और इंग्लैंड के बीच टेलीग्राम व्यवहार भी शुरू हुआ था। डलहौजी ने बाल विवाह प्रतिबंधक कानून तथा विधवा पुनर्विवाह कानून पारित किया था। उसके समय में भारत में अंग्रेजी शिक्षा का भी प्रचार हुआ था। तो बच्चों, आपको एक वाक्य में प्रश्न पूछा जा सकता है, आप लाइन कर लेना। भारत में किसके समय में अंग्रेजी शिक्षा का प्रचार हुआ था? तो आप लिख सकते हैं डलहौजी। इसी सन अठारह सौ सत्तावन में भारत में प्रथम तीन यूनिवर्सिटी कौन कौन सी है? मुंबई, चेन्नई और कोलकाता में शुरू हुई थी। इसी सन इस तरह यह सुधार मूलतः अंग्रेज शासन के विस्तार और व्यवस्था की सरलता के लिए था, जिसका भारतीय प्रजा को बाद में लाभ हुआ। पहले तो किसे लाभ था? अंग्रेजों को। उसके बाद किसे लाभ हुआ था? भारतीयों को। परंतु इसके लिए भारतीय प्रजा को बहुत कुछ सहना पड़ा। तो बच्चों, हम आगे देख सकते हैं, हड़प नीति और सहायक योजना से अंग्रेजों ने लगभग संपूर्ण भारत में सत्ता स्थापित कर लिया। ऐसे कैसे हुआ? अठारह सौ सत्तावन में अंग्रेजों के विजय ऐसे शीर्षक वाली इंग्लैंड की एक पुस्तक आपके हाथ में आती है, आप इसे पढ़ते हैं। अब आप इस पुस्तक के बारे में कैसे प्रतिक्रिया देंगे? तो प्रजा का असंतोष। सहायक योजना के बाद लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति ने पूरे देश में हाहाकार मचा दिया था। प्रजा का अंग्रेजी शासन के प्रति असंतोष दिखलाई पड़ने लगा। आप क्रांति और मंगल पांडे फ़िल्म देखे होंगे, यदि न देखी हो तो देख लीजिए। इस समय भारतीय प्रजा पर अंग्रेज़ों की दमन नीति साफ़ दिखलाई पड़ रही थी, जिसमें लॉर्ड डलहौजी के द्वारा किए गए सुधारों के कारण आग में घी डालने जैसी स्थिति बन गई। रेलवे और डाक तार की सुविधा, उच्च शिक्षा की व्यवस्था अधिकतर लोगों को प्रभावित करने लगी। पुरानी विचारधारा को मानने वाले लोगों को लगने लगा कि अंग्रेज़ों हमारी संस्कृति का विनाश करने करने लगा है। अंग्रेज़ों के द्वारा किया गया सुधार तो उनकी व्यवस्था की सुगमता के लिए किया गया था। भारतीय प्रजा को उसके लाभ भी हुआ था, परंतु उसके लिए भारतीयों को अधिकतर कीमत चुकानी पड़ी। लोगों में असंतोष की आग तब विस्फोट का स्वरूप धारण करने लगी थी। यह असंतोष अर्थात अठारह सौ सत्तावन का स्वतंत्र आंदोलन का संग्राम, यानी कि प्रजा का असंतोष में देखेंगे। सहायक योजना के बाद लॉर्ड डेल डलहौजी की हड़प नीति के पूरे देश में क्या मचा रखा था? हाहाकार मच गया था। प्रजा का अंग्रेज़ी शासन के प्रति असंतोष दिखलाई पड़ने लगा। आप क्रांति और मंगल पांडे जैसी फ़िल्में देखी होंगी, तो बच्चों नहीं देखी होंगी तो आपको देखना है। तो इस फ़िल्म के आगे, क्रांति और मंगल पांडे फ़िल्म के आगे इसे तात्पर्य क्या बताता है? ये उस समय की भारतीय प्रजा पर अंग्रेज़ों की दमनकारी साफ़ दिखलाई पड़ रही है क्रांति और मंगल पांडे फ़िल्म में, जिसमें लॉर्ड डलहौजी के द्वारा किए गए सुधारे के कारण आग में क्या है, जो सुधारा किया था उसके बाद क्या है, घी, आग में घी डालने जैसी स्थिति बन गई। रेलवे और डाक तार की सुविधा यानी कि उच्च शिक्षा की व्यवस्था अधिकतर लोगों को क्या करने लगी थी, धीरे धीरे लोगों प्रभावित होने लगे थे। पुरानी विचारधारा को मानने वाले लोगों यानी कि पुराने ख्याला ख्यालात वाले जो लोग थे वो लोगों को धीरे धीरे लगने लगा था कि अंग्रेज हमारी संस्कृति का क्या कर रही है, विनाश यानी कि नाश कर रहे हैं। अंग्रेज़ों के द्वारा किया गया सुधार तो उनकी व्यवस्था की सुगमता के लिए किया गया था, यानी कि अंग्रेज़ों ने जो सुधारे किए थे वो अंग्रेज़ों की सुगमता के लिए किए गए थे। भारतीय प्रजा को उसके लाभ भी मिले नहीं थे, परंतु उसके लिए भारतीयों को अधिकतर कीमत चुकानी पड़ी थी। और पीछे से जो लाभ मिले थे उससे ज़्यादा, कहीं ज़्यादा, कई गुना क्या किया था, उसके कीमत चुकानी पड़ी थी लोगों को। लोगों में असंतोष की आग तब तक विस्फोट का रूप धारण करने लगी थी। यह असंतोष अर्थात क्या कहा गया है, हमारा चैप्टर क्या है, अठारह सौ सत्तावन का स्वातंत्र आंदोलन का संग्राम। तो बच्चों यहाँ पे हमारा चैप्टर खत्म होता है। और स्वाध्याय बच्चों एक वाक्य में प्रश्न दिए गए हैं, तो आपको एक से पाँच प्रश्न दिए गए हैं, वो सामाजिक विज्ञान के कॉपी में लिख लेने हैं और एग्जाम के लिए तैयारी भी करनी है।